अवशक्ता कभी समस्य नहीं बनती बलकि अनावशक्ता ही समस्य की जननी है भाशा की परिभाशा बनाई जा सकती है पर भावों की नहीं जब भी जिन्दिगी में संकट आता है तो सहन शक्ती पैदा करो जो सहता है वह रहता है इश्वर कहते हैं किसी को तकलीव देकर मुझसे अपनी खुशी की दुआ मत करना लेकिन अगर किसी को एक पल की भी खुशी देते हो तो अपनी तकलीव की फिक्र मत करना योगिता और पद दोना अलग-अलग वस्त में है लेकिन योगिता के बिना पद का कोई मुल्य नहीं होता आखों की पूजा आज तक किसी ने नहीं की सदाचरणों की पूजा होती है यानि द्रश्टी नहीं आचरण पूजे होता है